Hello students, welcome to Intelligence Classes, Aligarh number one commerce channel. तो बेटा हम लेकर आए हैं आपके लिए 20 डेज का promise revision series for your board exam. यहाँ पर हम लोग 20 डेज में आपका revision कराएंगे आपके term 2 के सिलेबस का, जहां पे बिजनेस और इंडियन इकोनॉमिक्स कवर करूंगा मैं। और यहाँ मैं अपने बारे में बताता चलूं तो myself is Aamir, okay, and about accountancy and economics वो कवर करेंगे हमारे शोएब सर। तो आज ही हम शुरू कर रहे हैं अपने बिजनेस के पहले चैप्टर term 2 के, वो है हमारा staffing. तो staffing समझते हैं कि staffing क्या है। staffing के हमारे पास में दो अप्रोच आते हैं समझने के लिए, एक आता है ट्रेडिशनल अप्रोच और एक होता है हमारे पास में मॉडर्न अप्रोच। अगर हम ट्रेडिशनल अप्रोच को समझें कि ट्रेडिशनल अप्रोच में staffing का क्या मतलब है, तो ट्रेडिशनल अप्रोच में मतलब होता था कि अगर हमारे पास में कोई भी वैकेंट पोजीशन ऑर्गेनाइजेशन में अवेलेबल है तो यहाँ पर किसी भी पर्सन को हम रिक्रूट कर लेंगे, फिर चाहे वो किसी भी स्पेसिफिक इंडस्ट्री का हो, फिर चाहे वो किसी भी डोमेन से ताल्लुक रखता हो। लेकिन अगर हम मॉडर्न कॉन्सेप्ट की बात करें तो इन मॉडर्न कॉन्सेप्ट staffing का मतलब होता है किसी, अगर हमारी ऑर्गेनाइजेशन में कोई भी एक वैकेंट पोजीशन अवेलेबल है तो एक यहाँ पर सही पर्सन को सही टाइम पर सही प्लेस पर अपॉइंट करना is comprising of the staffing. आज के टाइम में staffing अगर हम करते हैं तो यहाँ पे हमें रिक्रूटमेंट करना होता है, जिसमें हम आगे समझेंगे कि रिक्रूटमेंट क्या है, रिक्रूटमेंट कितने तरीकों से किया जाता है, क्या इसका प्रोसेस रहता है। रिक्रूटमेंट हमें करना पड़ता है, हमें उनका सिलेक्शन करना पड़ता है, उनकी ट्रेनिंग देनी पड़ती है, उनको डेवलपमेंट होता है, उनको अच्छी और फेयर रेम्यूनरेशन प्रोवाइड करने पड़ते हैं। ये सारी टर्म्स मिलकर बनाती हैं आपके मॉडर्न staffing कॉन्सेप्ट को। तो यहां पर अभी हमने क्या समझा कि अगर हम ट्रेडिशनल अप्रोच की बात करें तो staffing का मतलब होता था कि किसी भी एक बंदे को लेकर आओ और उससे काम करवा लो। लेकिन मॉडर्न अप्रोच में हम एक सही पर्सन को सही टाइम पर सही प्लेस पर अपॉइंट करेंगे, उसका ट्रेनिंग करेंगे, उसका डेवलपमेंट करेंगे और उसको फेयर रेम्यूनरेशन भी प्रोवाइड करेंगे। अभी हम देखते हैं कि staffing की इंपॉर्टेंस क्या होती है। staffing की इंपॉर्टेंस पहले हम देखेंगे तो यहाँ पे filling the roles by competent personnel. इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमारी ऑर्गेनाइजेशन में कुछ पोजीशंस वैकेंट हैं, उन वैकेंट पोजीशंस को हमें जस्ट फिलअप नहीं करना कि खाली है किसी को भी बिठा दो, बल्कि उन वैकेंट पोजीशंस पर हमें उन लोगों को बिठाना है जो कि हमारे लिए कॉम्पिटेंट हों। कॉम्पिटेंट पर्सनल्स यानी कि ऐसे लोग हों जो कि हमारे किसी भी कॉम्पिटिटर के पास में मौजूद ना हो। जैसे कि 2022 में अगर हम बात करें IT sector की, तो IT sector में क्या है कि यहां पर अभी कॉम्पिटेंट पर्सनल्स की बहुत ज्यादा डिमांड है। इवन हर कंपनी एक अच्छे पर्सनल को हायर करना चाहती है। एक स्टोरी है कि एक पर्सनल था जो कि आपका बात काम कर रहा था, जिसका पैकेज था 10 एलपीए का, क्लियर। तो उसको ऑफर हो गया because he is very much competent, तो उसे किसी और कंपनी ने पैकेज दिया 18 एलपीए का, तो उसकी फॉरेन जिस कंपनी में वो वर्क कर रहा था उसकी कंपनी ने फॉरेन उसको क्रॉस वैलिडेशन करके उसको भी 18 एलपीए का ऑफर कर दिया। दो दिन के बाद में उसकी राइवल कंपनी ने उसको ऑफर कर दिया 24 एलपीए का, यानी कि direct jump from 10 to 24। ये 10 टू 24 का जो जंप आ रहा है और दो कंपनीज के बीच में टाई अप चल रहा है या दो कंपनीज के बीच में कंपटीशन चल रहा है कि कौन अपने पर्सनल को ज्यादा सैलरी दे पाएगा। ये क्यों चल रहा है? Because to fill the roles by competent personnel, यानी कि आज कोई भी इंडस्ट्री नहीं चाहती कि हम अपनी वैकेंट पोजीशन पर किसी भी एक नॉर्मल बंदे को हायर कर लें, बल्कि वो चाहते हैं कि हम एक ऐसे कॉम्पिटेंट पर्सनल को हायर करें जो कि हमारे लिए इफेक्टिव भी हो, जो कि हमारे लिए एफिशिएंट भी हो और जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन की ग्रोथ में कंट्रीब्यूट करे। Second importance of staffing is placing right person at right job, जिसको हमने डिस्कस किया कि जिस टाइम पर जिस बंदे की हमें जरूरत है हमें वही बंदा अपनी वैकेंट पोजीशन पर फिलअप, यानी कि वैकेंट पोजीशन पर उसको लेकर आना है। यानी कि क्या हुआ कि अगर हमारे यहाँ पे कोई भी वैकेंट पोजीशन है तो हमें सबसे पहले फाइंड आउट करना है राइट पर्सन। ये हम किसके जरिए करेंगे? हम रिक्रूटमेंट चलाएंगे, हम अपना रिक्रूटमेंट करेंगे, कैंडिडेट्स को इन्वाइट करेंगे, रेज्यूमेस लेंगे, यानी कि राइट पर्सन को पहले फाइंड करेंगे और फिर उसको एक राइट जॉब अपॉइंट करेंगे जो भी हमारे यहाँ पे पोजीशन वैकेंट है। नेक्स्ट, जब भी हम staffing करेंगे तो staffing की एक इंपॉर्टेंस ये होती है, staffing हमारी एंटरप्राइज के ग्रोथ में हेल्प करती है। staffing हमारे एंटरप्राइज के ग्रोथ में कैसे हेल्प करेगी? Because देखो बच्चा क्या होता है कि जब हम एक अच्छे कैंडिडेट को मार्केट से लाके अपनी वैकेंट पोजीशन पर बिठाएंगे तो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली ही और she contributes in the growth of our enterprise. यानी कि कोई भी एंटरप्राइज ये नहीं चाहेगा कि हम ऐसे बंदे को लेकर आए या ऐसी बंदी को लेकर आए जो कि हमारे लिए बिल्कुल भी ग्रोथ ना दे, बल्कि हम staffing के जरिए या staffing जो कि एक एचआरएम का पार्ट है जो कि हम नेक्स्ट टॉपिक में डिस्कस करेंगे, staffing हमारे लिए हेल्प करता है कि हम अपनी staffing करके अपनी एंटरप्राइज के ग्रोथ में हेल्प करें। नेक्स्ट है optimum utilization of human resource. इस हम लोग सब जानते हैं आपके ट्वेल्थ में आ गए कि humans are also a resource. तो staffing हेल्प कर रहा है optimum utilization of human resource किस तरीके से? Because by providing them training and development, उनसे जितना काम लिया जा सकता है उनसे वो सारा काम हमें लेना है, जिसमें हमारे पास एक प्रिंसिपल्स भी आता है, जिसमें हमारे पास हेनरी फेयोल और एफ डब्ल्यू टेलर ने भी इसके ऊपर हमें प्रिंसिपल्स दिए हैं कि अगर हमारे पास में कोई भी कैंडिडेट मौजूद है तो हमें उसको उसकी ग्रेटेस्ट एफिशिएंसी तक यूज करना है, और उसको उसकी ग्रेटेस्ट एफिशिएंसी तक लाने के लिए हमें कौन हेल्प करेगा? Term staffing. Next, help in competing. Help in competing यानी कि एक कंपनी हमारे पास है ए बी सी, ठीक है, और उसको कंपटीशन करना है एक्स वाई जेड से, क्लियर। तो ये जो कंपटीशन है वो किस तरीके से चलेगा, जैसे मैंने आपको अभी यहां समझाया कि दो कंपनीज आपस में एक कैंडिडेट के लिए लड़ रही हैं, एक कैंडिडेट के लिए कंपटीशन पर उतर आई हैं। क्यों? Because her company को चा-, क्या चाहिए? एक कॉम्पिटेंट पर्सनल, एक ऐसा staffing पर एक ऐसा बंदा चाहिए जो उनकी कंपनी को ग्रोथ प्रोवाइड करे।
Next, improve job satisfaction. अब कंपनीज जो है, सारी कंपनीज जो है सिर्फ अपने अपने बारे में सोचे, सोच रही हैं, क्या staffing जो है कैंडिडेट्स के बारे में भी सोचता है, एम्प्लॉयज के बारे में भी सोचता है? हाँ बिल्कुल सोचता है। यहाँ पे क्या इंप्रूव जॉब सेटिस्फेक्शन, जो कि हमारा एक और इंपॉर्टेंस है staffing का। यहाँ पे staffing क्या होता है, because staffing in a modern concept means training by providing training and development to the person and providing competent salary. तो जब हम अपने एम्प्लॉयज को अच्छी सैलरी देंगे, ट्रेनिंग देंगे, डेवलपमेंट देंगे, उनके कैरियर को और ज्यादा एनहांस करने में उनकी हेल्प करेंगे, तो इससे हर एम्प्लॉय को जॉब सेटिस्फेक्शन रेज हो जाता है। Let's say कि मैं आपसे कहूं कि आपको माइक्रोसॉफ्ट में जॉब मिली है और आपको एक जॉब मिली है एक एक्सवाईजी कंपनी में, तो आप किसको ऑप्ट करोगे? जाहिर सी चीज आप माइक्रोसॉफ्ट को करोगे, because क्यों, माइक्रोसॉफ्ट की जो जॉब है वो आपको प्रोवाइड करेगी जॉब सेटिस्फेक्शन, वो आपको ट्रेनिंग देंगे, डेवलपमेंट देंगे, आपके कैरियर में एनहांसमेंट में आपकी हेल्प करेंगे। नेक्स्ट है की टू इफेक्टिवनेस। देखो staffing क्या है, पूरा प्रोसेस चलता आ रहा है कि रिक्रूट करेंगे, सिलेक्शन करेंगे, ट्रेनिंग होगा, डेवलपमेंट होगा, कॉम्पिटेंट सैलरी होगी। ये इतनी सारी चीजें क्या देंगी? ये इतनी सारी चीजें डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कंट्रीब्यूट करेंगे in the effectiveness of our enterprise, यानी कि हमारे एम्प्लॉयज हमारे लिए हेल्प करेंगे कि वो हमारे काम को टाइम से पूरा कर लें। इफेक्टिव के साथ साथ में हमारे एम्प्लॉयज एफिशिएंट भी होंगे। और ये एम्प्लॉयज हमारे कब ऐसा करेंगे? जब हम staffing को प्रॉपर तरीके से कर पाएंगे। And what is proper staffing, फिर से रिपीट करते हैं कि यहाँ पर रिक्रूटमेंट चलेगा, सिलेक्शन होगा, ट्रेनिंग होगी, डेवलपमेंट होगा, आपका कॉम्पिटेंट सैलरी भी प्रोवाइड की जाएगी। तो अब चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। ठीक है भाई, तो अब हम देखते हैं H R M. What is H R M? Human resource management. अब अभी हमने देखा कि ह्यूमंस आर आल्सो रिसोर्सेज, ठीक है, ह्यूमंस आर आल्सो रिसोर्सेज. तो इसके लिए ये एच आर एम क्या आया, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट। क्या ह्यूमन रिसोर्स की भी हमें मैनेजमेंट करना पड़ेगा? तो हाँ बच्चा लोग, बिल्कुल करना पड़ेगा, क्योंकि जब हम staffing को एक बहुत बड़े लेवल पे करते हैं तो वो पार्ट बन जाता है आपका एच आर एम का। अब ये एच आर एम क्या होता है सर? एच आर एम का मतलब होता है कि हमारे पास क्या हुआ, हमारी ऑर्गेनाइजेशन में हमने एक अलग से डिपार्टमेंट बनाया एच आर एम। अब staffing से रिलेटेड जितनी भी एक्टिविटीज होंगी, चाहे वो आपकी ट्रेनिंग हो, आपका कंपनसेशन हो, आपका डेवलपमेंट प्रोवाइड करना हो, आपका रिक्रूटमेंट करना हो, आपका सिलेक्शन करना हो, ये सारा काम फिर किसका हो जाता है, एच आर एम का, यानी कि ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का। ये ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट क्या करता है, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट की डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज होती हैं जो कि वो परफॉर्म करता है ऑन अ रेगुलर बेसिस। तो आइए देखते हैं कि कौन-कौन सी एक्टिविटीज हैं जो कि एच आर एम परफॉर्म करेगा। सबसे पहला होता है human resource planning. What is human resource planning? Human resource planning में एचआरएम सबसे पहले ये देखेगा कि पूरी ऑर्गेनाइजेशन में ऐसी कितनी पोजीशंस हैं जो कि वैकेंट है, ऐसी कितनी पोजीशंस हैं उनमें से जिनको हम इंटरनली रिक्रूट कर सकते हैं। उसके बाद में ऐसी कितनी पोजीशंस ऐसी बचेंगी जिसके लिए हमें बाहर से कैंडिडेट्स हायर करने हैं। So that is the human resource planning.
Next step is recruitment, selection and placement. जब एचआरएम ने एक बार प्लानिंग कर ली कि उसको कितने कैंडिडेट्स की जरूरत है, अब ये प्लानिंग क्यों करी जा रही है, हम डायरेक्टली क्यों नहीं हायर कर रहे? तो डायरेक्टली हायर इसलिए नहीं करते, प्लानिंग करके इसलिए करते हैं क्योंकि यहां पर अगर हमें नहीं पता होगा कि हमें कितने कैंडिडेट्स हायर करने हैं तो हम अपने ह्यूमन रिसोर्सेज को वेस्ट करेंगे, हम अपना पैसा भी वेस्ट करेंगे, हम अपना टाइम भी वेस्ट करेंगे। इसलिए सबसे पहले प्लानिंग, उसके बाद उसका इंप्लीमेंटेशन चलेगा। तो जब हमारे पास प्लानिंग हो गई तो अब हम उसका करेंगे रिक्रूटमेंट। रिक्रूटमेंट को देखते हुए चलें कि रिक्रूटमेंट क्या होता है। Recruitment is just a formal in sorry invitation, ठीक है। रिक्रूटमेंट क्या है? It's just a formal invitation to the public to apply for the vacant position in our company. ये बहुत सरल सी डेफिनेशन है इसकी, आसान सी, कि रिक्रूटमेंट का मतलब क्या होता है कि जो भी वैकेंट पोजीशन हमारे यहाँ पर मौजूद है उसके लिए लोगों को इनवाइट करना कि वो उसके लिए अप्लाई करें। रिक्रूटमेंट में हमारे पास में बहुत सारे रेज्यूमेस, बहुत सारी एप्लीकेशंस आ जाएंगी, उसमें से हम उसका फिल्टर करेंगे और सिलेक्शन करेंगे ऐसी कैंडिडेट्स का जो कि हमारी जॉब पोजीशन के लिए कॉम्पिटिटिव है। जब हमारे पास सिलेक्शन हम उनका कर लेंगे तो अब हमें उनका करना होता है प्लेसमेंट। प्लेसमेंट यानी कि उनको जॉब ऑफर कर दी जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले एचआरएम करता है प्लानिंग, फिर करेगा रिक्रूटमेंट, सिलेक्शन और फिर जॉब ऑफर यानी कि प्लेसमेंट दे दिया जाता है। नेक्स्ट, एचआरएम जो है वो हमारे एम्प्लॉयज यानी कि एम्प्लॉयज के कैरियर ग्रोथ पर्सपेक्टिव में भी हेल्प करता है। कैरियर ग्रोथ में किस तरीके से हेल्प की जाती है, उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड करके और उनको डेवलपमेंट करके, यानी कि उनका डेवलपमेंट किया जाता है टाइम टू टाइम और उनको ट्रेनिंग दी जाती है ताकि वो डायनामिक बन सकें। जो भी हमारे एनवायरनमेंट में चेंजेस आ रहे हैं उन सबके साथ में उनको कोप अप किया जाता है। नेक्स्ट होता है परफॉर्मेंस अप्रेजल, यानी कि एचआरएम की एक और ड्यूटी होती है that is the performance appraisal. यानी कि यहाँ एचआरएम हर एम्प्लॉय का, हर एक कैंडिडेट के अंदर झांकता रहेगा कि तुम क्या काम कर रहे हो, तुमने कितना काम कर लिया है, तुम ये ये काम अब तक क्यों नहीं किया है, और ये सारा परफॉर्मेंस अप्रेजल वो पूरी एक लिस्ट बनाएगा और जाकर दे देगा तुम्हारे बॉस को, ठीक है। तो अभी क्या है कि एचआरएम में परफॉर्मेंस अप्रेजल मींस कि एचआरएम यहाँ पे हर कैंडिडेट का, हर एम्प्लॉय का पूरा चिट्ठा अपने पास, पूरा अकाउंट अपने पास रखता है कि तुम कब आए, तुम कब गए, कब तुम फालतू बैठे थे, कब तुम काम कर रहे थे, कितना तुमने कंपनी को आउटपुट दिया, कितना तुमने कंपनी की ग्रोथ में हेल्प किया, कितना तुमने कंपनी की सेल्स को जनरेट करके दिया। और यही परफॉर्मेंस अप्रेजल करने का काम किसका होता है, हमारे एचआरएम का। नेक्स्ट होता है मोटिवेशन। एम्प्लॉयज आए हैं बड़े थके हुए से, उनसे काम निकलवाना है, ठीक है। कोई भी जैसे कि आपके लेजी मंडेज, ठीक है, लेजी मंडेज होते हैं, मंडे में किसी का काम करने का दिल नहीं करता, तो मंडे में अपने एम्प्लॉयज से किस तरीके से काम निकलवाना है, it's just for example, ठीक है, कि मंडे में किस तरीके से काम निकलवाना है, तो वो होंगे उनके मोटिवेशंस, यानी कि उनको साइकोलॉजिकली टारगेट करना है, उनसे ज्यादा से ज्यादा काम अपना निकलवाना है। ये उनका डेवलपमेंट के जरिए भी हो सकता है। अब मोटिवेशन हमारे पास यहाँ पे कैश में भी होते हैं और नॉन कैश भी होते हैं। मोटिवेशन का एक और पार्ट होता है कि हम अपने as a manager, as being a manager और as being a part of HRM, हम अपने सारे एम्प्लॉयज के साथ में एक फ्रेंडली नेचर बना के रखें ताकि उनके और हमारे बीच के रिलेशंस अच्छे रहें, ठीक है। नेक्स्ट होता है कंपनसेशन, यानी कि हमारे एम्प्लॉयज जितना भी इस एक एंटरप्राइज के लिए काम कर रहे हैं तो उनको कंपनसेशन कॉम्पिटिटिव ही मिले, ठीक है, कॉम्पिटिटिव मिले। अब खुद सोचो यार, तुम किसी एक ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हो, वो तुम्हें दे रहा है फिफ्टीन थाउजेंड, लेकिन एक दूसरी ऑर्गेनाइजेशन तुम्हें एटीन थाउजेंड भी ऑफर कर रही है, तो तुम वहां क्यों काम करोगे जहां तुम्हें फिफ्टीन थाउजेंड मिल रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए हर कंपनी की कोशिश रहती है कि वो अपने एम्प्लॉय को एक कॉम्पिटिटिव सैलरी प्रोवाइड करे ताकि वो उसको छोड़कर कहीं और ना जाए, ठीक है। नेक्स्ट होता है social security. What is social security? Social security means कि हमारे पास में यहाँ पे जितने भी कैंडिडेट्स होंगे या एम्प्लॉयज होंगे उनको सोशली सिक्योर किया जाएगा। सोशली सिक्योर जैसे कि हम लोग को सीटीसी प्रोवाइड किए जाते हैं, वहां पर हमारे पास लाइफ इंश्योरेंस, ठीक है, बहुत सारी पॉलिसीज हमें प्रोवाइड की जाती हैं ताकि हम लोग पूरी तरीके से सोशली सिक्योर हो जाए, ठीक है। अब देखो लास्ट है हमारे पास यहाँ पे क्या, सोशल सिक्योरिटी। तो सोशल सिक्योरिटी का मतलब होता है कि जो भी एम्प्लॉयज हमारी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं उनकी रेम्यूनरेशंस का ख्याल रखना, उनको time to time remuneration provide करना। अगर ओल्ड एज पेंशन की स्कीम है तो उनकी ओल्ड एज पेंशन का इस्तेमाल ख्याल रखना, उनके एक्सीडेंट्स का ख्याल रखना, इमरजेंसीज का ख्याल रखना, ये सब चीजें आ जाती हैं हमारे सोशल सिक्योरिटी में। और ये सारी ड्यूटी हमारी किसकी बन जाती है, एच आर एम की। ओके, अब चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। चलो भाई, अब हम अपने देखेंगे नेक्स्ट टॉपिक जो कि है प्रोसेस ऑफ staffing. कि सर समझ गए कि staffing क्या है, एचआरएम क्या है, ये सारे लोग मिलकर क्या काम कर रहे हैं। अब ये बता दिए कि staffing को करा कैसे जाएगा। तो चलो अब देखते हैं, अब नहीं रुकते हैं, ठीक है। तो प्रोसेस ऑफ staffing में हमने रखी है तुम लोगों के लिए एक खास ट्रिक जो कि है entry restricted so please opt third door. इसका क्या मतलब हुआ कि भाई जैसे जैसे बेरोजगारी बढ़ती जा रही है तो मैं पहले इस कंपनी में गया तो उसने भी मुझसे मना कर दिया, मैं इस कंपनी में गया उसने भी मना, मुझसे हर कोई मना करता जा रहा है। तो मैंने भी क्या करा, मैंने बना दिया entry restricted so please opt third door, यानी कि हमारे यहाँ नौकरी नहीं है, प्लीज कहीं और जाकर ढूंढ लो, ठीक है। तो यही है हमारी ट्रिक और यही है हमारा staffing का प्रोसेस। तो यहाँ पे आपके लिए पूरा लिखा हुआ है entry restricted so please opt third door. जो भी आपके लेटर्स रेड मार्क हैं वही आपके प्रोसेसेस हैं, ठीक है। जैसे कि ई, तो ई से है estimating the man power requirement, जो कि अभी हमने अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था कि सबसे पहले अगर हमें अपनी ऑर्गेनाइजेशन में staffing करनी है तो सबसे पहले हमें यह पता करना होगा कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन में ऐसी कितनी पोजीशंस है जो कि वैकेंट है, ऐसी कितनी पोजीशन है जिसके लिए हमें बंदे बाहर से रिक्रूट करके लाने हैं। सेकंड हमारा स्टेप आ जाता है रिक्रूटमेंट। यहां रिक्रूटमेंट का मतलब होता है कि हम अपने वैकेंट पोजीशन के लिए कैंडिडेट्स को इनवाइट करेंगे कि वो हमारी यहाँ पे आ, अपनी रेज्यूमे के साथ अप्लाई करें। नेक्स्ट आता है सो। सो से मतलब आपका सिलेक्शन। जब हमारे पास रिक्रूटमेंट होके आ जाएंगे डिफरेंट जगहों से, रिक्रूटमेंट हम आगे चलकर डिस्कस करेंगे कि इसके कितने टाइप्स होते हैं। तो रिक्रूटमेंट के बाद में आता है सिलेक्शन, यानी अब हमारे पास में जितनी भी एप्लीकेशंस आई हैं उनमें से हम फिल्टर करेंगे ऐसे लोगों को जो कि हमारी वैकेंट पोजीशन के लिए सबसे टॉप क्लास थे, और उनको उनका हम करेंगे सिलेक्शन। सिलेक्शन करने के बाद में होता है placement and orientation. What is placement? Placement का मतलब होता है उनको जॉब ऑफर कर देना है। And what mean by orientation? It means कि हमारे यहां पर हमारी कंपनी में जिस दिन भी वो एम्प्लॉय आएगा अपने फर्स्ट डे में, तो हम उसको पूरी ऑर्गेनाइजेशन के साथ में ओरिएंट कराएंगे, यानी कि उसको बताएंगे कि तुम्हारे बॉस कौन है, मैनेजर्स कौन है, तुम्हारे सीनियर कौन है, तुम्हारा, तुम किसके अंडर में काम करोगे, तुम्हारा टीम लीड क्या है, आपका कैफेटेरिया कहां पर है, इन सब चीजों के साथ में उसका ओरिएंटेशन यानी कि तारुफ कराएंगे। नेक्स्ट आता है आपका training and development. Training means कि हमारे अपने एम्प्लॉय को हमें अपना डायनामिक बनाना है। डायनामिक यानी कि कोई भी अगर चेंज आ रहा है तो उसके साथ में उसको फौरन से ट्रेन करना है ताकि वो हमारे लिए एक कॉम्पिटिटिव एम्प्लॉय बना रहे। नेक्स्ट होता है उसका डेवलपमेंट। डेवलपमेंट उसकी नई स्किल्स में उसके साथ उसका अपग्रेड करते रहना है। तो ये क्या है आपका प्रोसेस ऑफ staffing. और staffing का ये पूरा काम कौन संभालेगा? अगर बहुत बड़े लेवल पे हो रहा है तो एचआरएम, यानी कि it is a part of human resource management. तो staffing मॉडर्न कॉन्सेप्ट में क्या होता है कि सबसे पहले पता करना मैन पावर की रिक्वायरमेंट कितनी है, रिक्रूटमेंट करना, फिर selection, then placement, orientation, then training and in the last the development of our employee. Okay, चले भाई, अब हमारे पास में है रिक्रूटमेंट, ठीक है, जो कि हमने एचआरएम के पार्ट में पढ़ा। अब हम इसको वाइडली पढ़ेंगे कि क्या है रिक्रूटमेंट का क्या है। It has been defined as the process of searching for prospective employee and stimulating them to apply for job in an organization. यानी कि क्या मतलब हुआ कि यहां पर रिक्रूटमेंट को हम इस तरीके से डिफाइन कर रहे हैं कि हम एक अच्छे कैंडिडेट के लिए बाहर सर्च करेंगे, उनको स्टिमुलेट करेंगे कि वो हमारे यहाँ पे वैकेंट पोजीशन जो है उसमें के अपने अप्लाई करें। ठीक है, क्या है कि हम पहले बाहर सर्च करेंगे एक अच्छे कैंडिडेट के लिए, उसको स्टिमुलेट करेंगे कि वो हमारे यहाँ वैकेंट पोजीशन के लिए अप्लाई करे। तो ये होता है आपका रिक्रूटमेंट। रिक्रूटमेंट कितने तरीके का होता है, हम इतनी देर से कहते चले आ रहे हैं कि रिक्रूटमेंट के टाइप, रिक्रूटमेंट के टाइप। तो रिक्रूटमेंट यहाँ पे होता है दो तरीके का, एक है आपका इंटरनल और दूसरा होता है external. What is internal recruitment? Internal recruitment का मतलब होता है कि अगर हमारे यहाँ पर कोई भी जॉब पोजीशन वैकेंट है तो सबसे पहले हम उसको इंटरनली फाइंड आउट करेंगे कि हमारे कोई ऐसे एम्प्लॉयज भी हैं जो इस वैकेंट पोजीशन को फिल कर सकते हैं या नहीं। इस इंटरनल रिक्रूटमेंट के क्या फायदे होते हैं? सबसे पहला होता है इकोनॉमिकल, नेक्स्ट होता है motivate existing employee. Economical means कि Internal recruitment comparative of external recruitment हमें काफी चीप पड़ता है क्योंकि वो हमारे पास एम्प्लॉय पहले से ही एग्जिस्टिंग है, हमें बाहर सर्च नहीं करना पड़ता। नेक्स्ट, जिस भी एम्प्लॉय का हम चाहे प्रमोशन करें, हम चाहे ट्रांसफर करें, ये मोड होते हैं आपके इंटरनल रिक्रूटमेंट के। क्लियर? तो इससे हमारे जो एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज होते हैं उनको एक मोटिवेशन मिलता है। नेक्स्ट, एक्सटर्नल इंटरनल रिक्रूटमेंट के क्या नुकसान होते हैं? No fresher come with new ideas, यानी कि जो हमारे यहाँ पर पुराने एम्प्लॉयज काम कर रहे हैं हम उन्हीं के साथ अपनी नई वैकेंट पोजीशन को फिलअप कर रहे हैं, यानी कि कोई भी नए कैंडिडेट्स नहीं आ रहे हैं। जबकि नए कैंडिडेट्स आने का फायदा होता है कि वो लोग ज्यादा टेक्नोलॉजिकली अपग्रेडेड होते हैं। नेक्स्ट है लिमिटेड चॉइस। अगर हमें इंटरनली अपने रिक्रूटमेंट को फिलअप करना है तो इसके लिए हमारे पास में वाइडर चॉइस नहीं होती, जबकि अगर हमारे पास में एक्सटर्नल मोड ऑफ रिक्रूटमेंट होगा तो एक पोजीशन के लिए हमारे पास थाउजेंड्स ऑफ कैंडिडेट्स हो सकते हैं और उसमें से हम एक टॉप क्लास कैंडिडेट को चूज कर सकते हैं। नेक्स्ट डिसएडवांटेज होती है not suitable for new organisation. अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन नई सेटअप हुई हुई है, यानी कोई नया स्टार्टअप है, तो नए स्टार्टअप के लिए internal source of recruitment available नहीं होते हैं। अब देखते हैं अपना second mode of recruitment, that is external. External recruitment means कि यहां पर हम एक अच्छे कैंडिडेट को स्टिमुलेट करेंगे कि वो हमारी ऑर्गेनाइजेशन के लिए जॉब पर अप्लाई करे। इस एक्सटर्नल रिक्रूटमेंट के क्या बेनिफिट्स होते हैं? सबसे पहला बेनिफिट होता है कि हमें एक फ्रेश फ्रेश टैलेंट्स मिलते हैं। एक्सटर्नल रिक्रूटमेंट भी हमारे पास डिफरेंट मोड्स के होते हैं, डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, जिसको हम आगे डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट है हमारे पास एक वैकेंट पोजीशन के लिए वाइडर चॉइस ओपन हो जाती है, यानी कि एक कोई भी वैकेंट पोजीशन अगर हमारे पास में अवेलेबल है तो उसके लिए हमारे पास हंड्रेड्स और थाउजेंड्स ऑफ एम्प्लॉयज हो सकते हैं, जिसमें से हम एक अच्छे कैंडिडेट को सिलेक्ट कर पाएंगे। नेक्स्ट है क्वालिफाइड पर्सनल और लेटेस्ट टेक्नोलॉजिकल नॉलेज, यानी जब भी हम किसी एक फ्रेश टैलेंट को एक्सटर्नल मोड ऑफ रिक्रूटमेंट के जरिए लेकर आते हैं अपनी ऑर्गेनाइजेशन में, तो वो लोग ज्यादा टेक्नोलॉजिकली एडवांस होते हैं एज कंपेरेटिव ऑफ उन लोगों के जो कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन में बहुत टाइम से काम कर रहे हैं। नेक्स्ट, एक्सटर्नल सोर्स के भी अब भी कुछ अपने डिसएडवांटेज होते हैं, जैसे morale of old employee decrease. ठीक है, जैसे ही हमारे अपनी ऑर्गेनाइजेशन में एक नया एम्प्लॉय लेकर आते हैं ना, तो पुराना वाला एम्प्लॉय क्या होता है उससे चिढ़ने लग जाता है कि मुझ में क्या ऐसी क्या कमी रह गई कि तुम इसे ले आए। ठीक है, तो क्या है कि जो भी हमारे यहाँ पे पुराने एम्प्लॉयज होते हैं उनका मोराल डिक्रीज होता है, लेकिन क्या उनके मोराल को डिक्रीज होने दिया जाएगा? नहीं होने दिया जाएगा। वहां पे इसकी ड्यूटी पूरी करेगा आपका एचआरएम, क्योंकि एचआरएम की एक ड्यूटी होती है मोटिवेट करना। नेक्स्ट है आपका lengthy process. Lengthy process is also disadvantage of external recruitment because कि अगर हम किसी भी कैंडिडेट को एक्सटर्नली लेकर आ रहे हैं तो वो एक काफी लंबा प्रोसेस हो जाता है, काफी एक्सपेंसिव प्रोसेस हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास डिफरेंट स्टेप्स हैं। जैसे कि हमें सबसे पहले पता करना होगा कितने बंदों की जरूरत है, फिर हमें रिक्रूटमेंट करना होगा, सिलेक्शन होगा, ट्रेनिंग होगा, ट्रेनिंग होगा, आपका डेवलपमेंट होगा, परफॉर्मेंस अप्रेजल होगा, ये बहुत सारी चीजें आ जाती हैं जब हम एक्सटर्नल मोड के जरिए कोई भी रिक्रूटमेंट करते हैं या अपनी वैकेंट पोजीशन को फिल करते हैं। ओके, चलें भाई, अब हमारे पास है मोड्स ऑफ एक्सटर्नल रिक्रूटमेंट, जिसमें सबसे पहले हमारे पास में डायरेक्ट रिक्रूटमेंट। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट क्या होता है कि या तो कोई भी कैंडिडेट डायरेक्टली आपके किसी भी कंपनी को अप्रोच करे। नेक्स्ट आता है आपका कैजुअल कॉलर्स। कैजुअल कॉलर्स क्या होते हैं कि किसी एक कंपनी में जॉब पोजीशंस निकली और 10 जॉब पोजीशन है, उन 10 जॉब पोजीशंस के लिए बहुत सारे hundreds and thousands of candidates ने अप्लाई किया होगा। तो कंपनी को तो सिर्फ 10 ही बंदे चाहिए, लेकिन कंपनी बाकी सारी एप्लीकेशंस का क्या करेगी? तो कंपनी बाकी सारी एप्लीकेशंस को अपने रिकॉर्ड में मेंटेन करती है। क्यों करती है? ताकि इन फ्यूचर कंपनी की दोबारा अगर कोई भी पोजीशंस निकल कर आती हैं तो कंपनी सबसे पहले उन्हीं लोगों में से सर्च करती है कैंडिडेट्स को जो कि उसके यहां पर काम कर सकते हैं, और उन्हें हम बोलते हैं कैजुअल कॉलर्स। नेक्स्ट होता है एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज। अब यहां पर हमारे पास एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज जो होता है ये एक प्रोग्राम है जो कि आपके गवर्नमेंट की तरफ से चलाए जाते हैं। अब इन एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में क्या होता है, जैसे आपने देखा कि गवर्नमेंट ने, गवर्नमेंट आपको रोजगार प्रोवाइड कर रही है, जिसमें मनरेगा दे रही है आपको, क्लियर, जिसमें मनरेगा में क्या होता है कि 100 डेज ऑफ एम्प्लॉयमेंट की गारंटी दी जाती है, ठीक है। तो ये जो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज होते हैं ये आपके गवर्नमेंट की तरफ से चलाए जाते हैं, जिसमें गवर्नमेंट अपने कैंडिडेट्स को प्लेस कराती है किसी भी कंपनी में, चाहे वो कंपनी आपकी प्राइवेट भी हो सकती है, वो कंपनी आपकी गवर्नमेंट भी हो सकती है। ऐसे ही एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज के साथ में आपकी होती है प्लेसमेंट एजेंसीज। प्लेसमेंट एजेंसीज और एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज दोनों सेम ही तरीके से वर्क करते हैं, but the core difference between these two is employment exchange are run by the government and placement agencies are running by the private institutes और पीपल्स। नेक्स्ट होते हैं आपका advertisement, which is the source of the external recruitment. Advertisement होता है कि ये एडवर्टाइजमेंट आपके न्यूज़पेपर्स में हो सकते हैं, एडवर्टाइजमेंट आपका टेलीविजन में हो सकता है, या आपकी वेब पब्लिशिंग्स हो सकती हैं, क्लियर। तो अगर किसी भी कंपनी में कोई जॉब पोजीशन निकली है तो कंपनी उस जॉब पोजीशन के बारे में एडवर्टीज करेगी इन न्यूज़पेपर, रेडियो, टेलीविजन, तो ये भी आपका एक सोर्स बन जाता है। नेक्स्ट आता है आपका campus recruitment. In campus recruitment यहाँ पे टाई अप होता है आपके कॉलेज और एमएनसीज में या फिर कोई भी नेशनल कंपनीज में। इनके बीच में टाई अप क्या होता है कि कॉलेज के अंदर जो भी फाइनल ईयर्स ग्रेजुएट्स या आपके पोस्ट ग्रेजुएट कैंडिडेट्स होते हैं, तो कंपनीज आके आपके कॉलेजेस में विजिट करती हैं और ड्यूरिंग योर स्टडीज आपको जॉब ऑफर कर दी जाती है after some rounds of interviews. Next आता है recommendation of employ. Recommendation of employ means like a Ram is working in Wipro, ठीक है, तो राम ने uh, राम की कंपनी में कोई एक जॉब पोजीशन निकल कर आई और वो जॉब पोजीशन बहुत ज्यादा बेहतर है उसके यंगर ब्रदर के लिए, तो उसने क्या किया, अपने भाई को अपनी ही कंपनी में रिकमेंड करा दिया कि ये मेरा भाई है जो कि काम कर सकता है या he is capable of doing work in Wipro. तो विप्रो क्या करेगा, आ, राम का जो यंगर ब्रदर है उसके पास में एक कोटा मिल गया, एक special quota, that is the recommendation of employ. तो विप्रो अब यहाँ पे जितने भी इंटरव्यूज लगाएगा वो किसके रिकमेंडेशन पे लगाएगा, राम के रिकमेंडेशन पे, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका लेबर कॉन्ट्रैक्टर्स। लेबर कॉन्ट्रैक्टर्स क्या होते हैं? लेट्स से कि गवर्नमेंट को ब्रिजेस बनवाने हैं, डैम्स बनवाने हैं, या आपके प्राइवेट बिल्डर्स हैं उनको बिल्डिंग्स बनवानी है, तो वो क्या करते हैं, वो किसी एक पर्सन को हायर करते हैं, ठीक है। जैसे कि मानो कि आपको एक अपना बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन करवानी है, तो आपने बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के लिए क्या किया, एक बिल्डर को हायर किया, ना कि आप 100 एंड 200 ऑफ वर्कर्स को हायर करके लाओगे। आप क्या करोगे, सिर्फ किसी एक पर्सन को हायर करोगे और वो आपके लिए आगे फर्दर 100, 200 एंड थाउजेंड्स ऑफ एम्प्लॉयज खुद ले आएगा। जैसे मान लिया आपके कोई भी ब्रिजेस बन रहे हैं या डैम्स बन रहे हैं, तो वहां पे गवर्नमेंट क्या करती है, कॉन्ट्रैक्टर्स को कॉन्ट्रैक्ट प्रोवाइड करती है और वो कॉन्ट्रैक्टर्स अपने साथ में क्या ले आते हैं, 200, 500 एंड थाउजेंड्स ऑफ वर्कर्स ले आते हैं। उन्हीं को हम बोलते हैं यहाँ पे लेबर कॉन्ट्रैक्टर। नेक्स्ट होते हैं आपके वेब पब्लिशिंग। वेब पब्लिशिंग आज के टाइम में सबसे ज्यादा एक अच्छा सोर्स माना जा रहा है रिक्रूटमेंट के लिए, जिसमें आप ऑनलाइन रिक्रूटमेंट्स लेकर कंपनीज रिक्रूटमेंट कर रही हैं। जैसे कि आपके पास लिंक्डइन है जो बहुत अच्छा एक साइट है या पोर्टल है आपके रिक्रूटमेंट प्रोसेसेस के लिए, या फिर आपके पास में इंडीड है, शाइन डॉट कॉम है, नौकरी डॉट कॉम है, ये सारे आपके वेब पब्लिशिंग के सोर्सेज बन जाते हैं। क्लियर? तो हमारे पास में यहाँ पे जितने भी एक्सटर्नल रिक्रूटमेंट के मोड्स हैं उनमें से कुछ ये हैं। ठीक है बच्चा, अब हम रिक्रूटमेंट के बाद में हमारा सेकंड मोड आता है आपका सिलेक्शन। सिलेक्शन क्या होता है कि रिक्रूटमेंट में हमने देखा कि बहुत सारे कैंडिडेट्स के हमारे पास में एप्लीकेशन आई, लेकिन हम सबको जॉब नहीं दे सकते। हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए अपने टॉप कैंडिडेट्स जो कि हमारे लिए सबसे ज्यादा कॉम्पिटेटिव और हमारे लिए इफेक्टिव हो। तो उसके लिए हमारे पास सेकंड स्टेप आ जाता है एचआरएम का, वो आता है आपका सिलेक्शन। सिलेक्शन क्या होता है कि यहां पर हम सब अपने लिए सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट और सबसे ज्यादा इफेक्टिव कैंडिडेट को सिलेक्ट करेंगे, जो कि हमारे लिए कॉम्पिटिटिव भी होगा और जो कि हमारे लिए इफेक्टिव भी होगा। अब इस प्रोसेस ऑफ सिलेक्शन क्या है? प्रोसेस ऑफ सिलेक्शन है आपका, उसकी ट्रिक है हमारे पास में पनीर टिक्का, फ्राई चिकन सब मंगा लो जल्दी से। क्यों? अब ये सब चीजें क्यों मंगा रहे हैं? ये सब चीजें इसलिए मंगा रहे हैं भैया क्योंकि अब तुम्हारी जॉब लगने वाली है, ठीक है। तुमने रिक्रूटमेंट में एप्लीकेशंस दी, एप्लीकेशन में तुम सिलेक्ट हो गए। अब जब इतने सिलेक्ट हुए तो कुछ तो खिलाओगे, ठीक है। तो अभी क्या है, ये सब चीजें तुम्हें मंगा लेनी है, ठीक है, और पहले ये पढ़ ले रहे हैं फिर खाएंगे, ठीक है, ठीक है भाई। तो पहला प्रोसेस है हमारे पास में प्रीलिमिनरी स्क्रीनिंग। प्रीलिमिनरी स्क्रीनिंग यानी कि पहली स्क्रीनिंग, पहला टेस्ट जो तुम्हें पार करना है। इसमें क्या होता है कि जो भी आपका छोटे लेवल का मैनेजर होता है ना, तो वो जितनी भी अनक्वालिफाइड एप्लीकेशंस होती हैं वो खुद रिजेक्ट कर देता है, and it is the part of the preliminary screening.
अब वो लोग जिन्होंने प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग को पार कर लिया है, अब उनके पास सेकंड स्टेप आ जाता है, वो होती है टेस्टिंग। टेस्टिंग में यहाँ पे पॉसिबल है कि आपके कुछ रिटन टेस्ट भी हो सकते हैं, आपके कुछ असेसमेंट्स भी हो सकते हैं, और इन टेस्टिंग के जरिए टेस्ट किया जाता है आपका एप्टीट्यूड टेस्ट, आपकी थिंकिंग एबिलिटी और आपकी क्रिटिकल थिंकिंग। जब आप वो कैंडिडेट्स जो टेस्टिंग में फेल हो जाते हैं उनको फिर फिल्टर आउट कर दिया कर दिया जाता है, और आप जैसे लोग जिन्होंने इसको भी पार कर लिया है अब वो आ जाते हैं अपने फाइनल इंटरव्यू में। अब ये जो फाइनल इंटरव्यू है वो आपका होता है अपनी ऑर्गेनाइजेशन के सबसे टॉप क्लास मैनेजर्स या हाईली क्वालिफाइड पर्सनल्स के साथ में। वो लोग जो कि फाइनल इंटरव्यू, वो लोग नहीं मतलब तुम लोग जिन्होंने फाइनल इंटरव्यू को भी क्रॉस कर लिया, अब वो चले जाते हैं चेकिंग रेफरेंस एंड बैकग्राउंड, यानी कि अब चेक करा जाएगा कि तुमने अपनी लाइफ में कोई लफड़े वफड़े तो नहीं करेंगे, तुम्हारे ऊपर कोई केसेस वगैरह हैं, या तुम ये चेक करा जाएगा। प्लस चेक किया जाएगा कि तुम किस बैकग्राउंड से आते हो, तुम्हारा बैकग्राउंड क्या है, तुम्हारा वे ऑफ टॉकिंग क्या है, तुम्हारी फैमिली बैकग्राउंड क्या है, फैमिली में कितने लोग हैं, फादर मदर भाई बहन, ये सब क्या करते हैं, ये सब चीजें तुम्हारी चेक की जाएंगी, ठीक है। लेकिन तुम लोग तो यार अच्छे लोग हो तो तुम इसमें भी पार हो गए। फिर आ जाता है सिलेक्शन डिसीजन, यानी कि अब यहां मैनेजर बैठ के सोचेगा कि मैं इसको लूं या ना लूं, लेकिन क्योंकि कैंडिडेट तुम्हारे जैसे हैं तो उनको सिलेक्ट कर लिया जाएगा, यानी कि सिलेक्शन डिसीजन में ये एक और स्टेप होगा रेफरेंस चेक करने के बाद में, जिसमें तुम्हारा सिलेक्शन डिसीजन ले लिया जाएगा, यानी कि तुम्हें सिलेक्ट किया जा चुका है लेकिन अभी तुम्हें बताया नहीं गया है, ठीक है। तो अब सिक्स स्टेप आ जाता है तुम्हारा मेडिकल एग्जामिनेशन। मेडिकल एग्जामिनेशन यानी कि ये जो मेडिकल एग्जामिनेशन होता है ये ज्यादातर आपका उन जॉब्स में होता है जो आप अब्रॉड करने के लिए जाते हो, ठीक है। ये मेडिकल एग्जामिनेशन क्यों किया जाता है? ये इसलिए किया जाता है ताकि कंपनी ये पता कर सके कि तुम कहीं बीमार तो नहीं हो। कंपनी क्यों जानना चाहती है मैं बीमार नहीं हूं, मेरी दवा का खर्चा देगी? दवा का खर्चा बिल्कुल नहीं देगी। कंपनी नहीं चाहती कि वो किसी एक ऐसे बंदे को रिक्रूट कर ले जो पहले से बीमार हो, क्लियर? क्यों? क्योंकि वो पहले से बीमार है तो वो आए दिन छुट्टी करेगा, छुट्टी करेगा तो कंपनी का लॉस होगा। तो मेडिकल एग्जामिनेशन में कंपनी ये श्योर कर लेती है कि जिन बंदों को हम रिक्रूट कर रहे हैं वो बीमार नहीं है। उसके बाद में आपको जॉब ऑफर कर दी जाएगी, ठीक है, जॉब ऑफर कर दी जाएगी, तो आप भी जोमेटो खोल के ये चीजें ऑर्डर कर लें, ठीक है। तो अब आपको जॉब ऑफर हो चुकी है, उसके बाद में आपको दे दिया जाएगा कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट, यानी कि अब आपको यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट मिल जाएगा आपकी कंपनी के साथ में, साइन करो, फिल करो और मजे करो, ठीक है। अब नेक्स्ट है हमारे पास में कि रिक्रूटमेंट हो गया, सिलेक्शन हो गया, अब है ट्रेनिंग और डेवलपमेंट। अभी ट्रेनिंग और डेवलपमेंट क्या है? ट्रेनिंग का मतलब होता है कि जो तुम एम्प्लॉयज हो या जो भी हमारी ऑर्गेनाइजेशन के एम्प्लॉयज हो उनकी स्किल्स को अपग्रेड करना, ठीक है। क्योंकि अगर हम लोगों ने जैसे मान लो मास्टर्स कर लिया, ग्रेजुएशन कर लिया और हम सोचें कि अब हम जॉब पर चले जाएंगे, अब कुछ नहीं करना, नहीं, ऐसा नहीं होता। इन रियलिटी जब हम जॉब पर जाएंगे तो हमें रेगुलरली अपनी स्किल्स को अपग्रेड करना पड़ेगा ताकि हम जॉब मार्केट में बने रहें, क्लियर। तो ट्रेनिंग में क्या होता है, कंपनीज जब भी आपको रिक्रूट करेंगी तो वो आपको ट्रेनिंग जरूर प्रोवाइड करेंगी, ठीक है। चाहे वो सात दिन की हो सकती है, डेढ़ महीने की हो सकती है, बीस दिन की हो सकती है, ये वेरी करता है कंपनी टू कंपनी।
अब ये कंपनी ट्रेनिंग क्यों प्रोवाइड कर रही है? जैसे मानो मैं किसी कंपनी में लगा, कंपनी ने मुझे ट्रेनिंग पर रखा 20 दिन, ठीक है, तो जाहिर सी बात है कंपनी मुझसे कोई काम नहीं करा रही, सिर्फ ट्रेन कर रही है, बता रही है, बैठे रहो देखते रहो, तो उसका पैसा मुझे क्यों दे रही है? इसके कंपनी को कोई फायदे होते हैं? बिल्कुल होते हैं, वो इसलिए दे रही है, ठीक है। तो यहाँ पे ट्रेनिंग के फायदे हमारी ऑर्गेनाइजेशन को भी हैं और हमारे एम्प्लॉयज को भी मिलते हैं। ऑर्गेनाइजेशन को क्या फायदा होता है? रिड्यूस लर्निंग टाइम। अब सोचो कि तुम्हें रिक्रूट करते ही काम दे दिया गया, अब तुम नहीं कर पा रहे, क्यों? क्योंकि हर कंपनी के काम करने के रूल्स एंड रेगुलेशंस और पॉलिसीज डिफरेंट होती हैं। तो अगर तुमसे डायरेक्ट काम करवाया जाएगा तो तुम्हें सीखने में बहुत ज्यादा वक्त लगेगा और तुम नुकसान भी बहुत ज्यादा करोगे कंपनी का। इसलिए कंपनी क्या करती है, पहले ही तुम्हें 20 दिन की ट्रेनिंग प्रोवाइड कर देगी, ताकि जब तुम 21वें दिन से काम करना शुरू करो तो तुम्हारा लर्निंग टाइम बिल्कुल रिड्यूस हो जाए और तुम कंपनी को ज्यादा से ज्यादा आउटपुट जनरेट करके दो। नेक्स्ट है बेटर परफॉर्मेंस। या खुद सोचो कि बिना ट्रेनिंग के काम करने चले गए तो क्या ही परफॉर्मेंस दे पाओगे। देखते रहोगे कि ये प्रीति दीदी क्या कर रही है, आरती आरती दीदी क्या कर रही है कि भैया मुझे ये सिखा दो, तो यहाँ पे परफॉर्मेंस क्या बिल्कुल ही निकल के नहीं आने वाला। इसलिए कंपनी क्या कर रही है, ट्रेनिंग दे रही है, ठीक है, तुम्हारा भी फायदा हो रहा है और उसका खुद का भी फायदा हो रहा है कि तुम्हारे परफॉर्मेंस लेवल बहुत ज्यादा इंक्रीज हो रहा है। नेक्स्ट है एटीट्यूड फॉर्मेशन। एटीट्यूड फॉर्मेशन क्या है कि ट्रेनिंग थी नहीं, ठीक है, इंटरव्यू इंटरव्यू क्रैक कर लिए और चले गए काम करने के लिए। अब वहां पे लोगों को देख के घबरा रहे हैं, ठीक है, और हो सकता है कि सामने वाला बंदा हमसे भी ज्यादा बेकार हो गया। तो यहाँ पे क्या है, जब हमें ट्रेनिंग मिल गई तो हमारे अंदर एक एटीट्यूड फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है, अपनी छप्पन छप्पन इंच का सीना निकाल लेंगे, ठीक है, कि हमसे भी कुछ आता है, क्लियर। तो कंपनी ने तुम्हें ट्रेनिंग प्रोवाइड करी, ट्रेनिंग प्रोवाइड करके क्या होगा, तुम्हारे अंदर एक एटीट्यूड फॉर्मेशन आएगा कि हाँ तुमसे भी कुछ आता है, क्लियर, कि तुम एक्सेल एक्सेल में मास्टरी करे हुए हो, तुम प्रोग्रामिंग में मास्टरी किए हुए हो, तुमसे मैनेजमेंट बहुत अच्छा आता है, तुम बहुत बेहतर कर सकते हो। ये एटीट्यूड फॉर्मेशन कब आएगा, जब कंपनी तुम्हें ट्रेनिंग प्रोवाइड करेगी, और ये जो एटीट्यूड है वो पॉजिटिव है, निगेटिव नहीं, ठीक है। नेक्स्ट आता है मैनेजिंग मैन पावर नीड। अब देखो कंपनी ने तुम्हें रिक्रूट कराए क्योंकि उसे जरूरत थी मैन पावर की, क्लियर। तो कंपनी तुम्हें ट्रेनिंग दे रही है इसलिए क्योंकि उसे तुमसे जो भी काम निकलवाना है वो तुम उसको करके दे सको, ठीक है। तो कंपनी को जो भी मैन पावर की नीड अपनी है उसके हिसाब से कंपनी तुम्हें ट्रेन करेगी, क्लियर, ताकि कंपनी अपनी ऑर्गेनाइजेशन में इफेक्टिवनेस को मेंटेन कर सके। अब देखें इसके फायदे एम्प्लॉयज को क्या होते हैं ट्रेनिंग मिलने के। सबसे पहले आता है बेटर कैरियर ऑप्शन, ठीक है। देखो जितनी ज्यादा तुम्हें ट्रेनिंग मिलेगी, क्लियर, तुम्हारे आगे चल के कैरियर ऑब्जेक्टिव्स उतने ही ज्यादा एनहांस होते चले जाएंगे, ठीक है। तुम पहले एक कंपनी में थे, फिर दूसरे में, फिर तीसरे में, ऐसे जितनी ज्यादा कंपनीज में से हमें ट्रेनिंग मिलेगी उतने ज्यादा हमारे कैरियर ऑप्शंस जो होंगे और ज्यादा वाइड होते चले जाएंगे। नेक्स्ट है अर्निंग मोर। देखो एक ट्रेंड बंदा यानी कि स्किल्ड बंदा और एक अनस्किल्ड बंदा, ठीक है। तो अनस्किल्ड नहीं, नहीं कमा सकता, क्लियर। तुम्हारे अंदर जितनी ज्यादा स्किल्स होंगी तुम उतना ज्यादा कमा सकते हो। और यहाँ पे तुम्हारा एक टिप है, जैसे तुम लोगों का ट्वेल्थ हो गया, हो जाएगा अब, ठीक है, और बहुत अच्छे मार्क्स के साथ में होगा क्योंकि तुम लोग हमारे साथ जुड़े हुए हो, ठीक है। तो अभी क्या है कि जैसे तुम्हारी एक्सेल है, ठीक है, एक एक्सेल होता है नॉर्मल, एक होता है एडवांस एक्सेल है, तुम्हारे ऐसे पावर बीआई जैसे टूल्स है, ये सब चीजें क्या है, ये तुम्हारी ट्रेनिंग का पार्ट है, स्किल्स का पार्ट है। जैसे तुम्हारे पास में ये सारी स्किल्स होंगी तो तुम्हारी अर्निंग कैपेसिटी जो होगी और दूसरे इंडिविजुअल्स के मुकाबले में बहुत ज्यादा इंक्रीज करेगी। नेक्स्ट है आपका बूस्ट अप द मोराल, ठीक है। बूस्ट अप द मोराल क्या होता है कि मोराल मींस के काम करने का एक जो मोटिवेशन आता है कि यार अब तो मुझे करना ही है, क्लियर। ये जब मोटिवेशन है ये कब आएगा, ट्रेनिंग के जरिए, क्लियर, क्योंकि ट्रेनिंग स्टेज पे तुम सीख चुके हो तुम्हें क्या काम करना है, क्लियर। तो तुम्हारा मोरल जो है वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज करेगा। जबकि अगर तुम्हें ट्रेनिंग नहीं मिली होती तो तुम्हारे अंदर वो मोरल नहीं आता कि यार भाई मुझे काम करना है, क्लियर। मोरल क्या रहता है, बिल्कुल डाउन रहेगा। नेक्स्ट है आपका लेस चांस ऑफ एक्सीडेंट, ठीक है। अब देखो ट्रेनिंग मिल चुकी है, काम किस तरीके से करना है ये पता चल चुका है, तो एक्सीडेंट हो जाए इसके चांसेस बहुत ज्यादा रिड्यूस करेंगे, क्लियर। अभी आपकी एक स्टडी है केस, वो है आपका कंपनी का नाम लो कौन सी है, अडानी, ठीक है। तो अडानी कंपनी का केस है कि अडानी कंपनी के एक एम्प्लॉय से, जो क्योंकि वो ट्रेनिंग का काम कर रहा था, तो उससे एक गलत क्लिक हुआ, ठीक है, जबकि वो बंदा ट्रेन था, पुराना एम्प्लॉय था, उससे एक गलत क्लिक हुआ और कंपनी को नुकसान हुआ in within a second 50 crore rupees, ठीक है। अब उस कैंडिडेट का जो टीम लीड था उसने उसको बहुत डांटा, बहुत सुनाया, ठीक है, बहुत ज्यादा, क्लियर। और उसने फौरन ही क्या करा, उस बंदे का यानी कि उस एम्प्लॉय का टर्मिनेशन लेटर तैयार कर दिया। ये बात पता चली आपके अडानी साहब को, तो अडानी साहब ने दोनों ही को अपने ऑफिस में बुला लिया, क्लियर। अब दोनों को ऑफिस में बुला लिया और अपने जो टीम लीड था उससे बोला कि तुम इस बंदे को कंपनी से नहीं निकालोगे। अब वो टीम लीड बार बार जिद कर रहा है कि सर इसने हमारी कंपनी का एक सेकंड के अंदर 50 करोड़ का नुकसान करा है, लेकिन अडानी जी ने कह दिया कि तुम इसको बिल्कुल नहीं निकालोगे। और अडानी जी की इस चीज को इंडस्ट्री में बहुत ज्यादा माना गया। क्यों? यहां पे उस बंदे को इसलिए नहीं निकाला गया, अडानी जी ने फौरन बोल दिया कि इसने 50 करोड़ का नुकसान करा है, ऐसा तुम देख रहे हो, क्लियर। इसने जो 50 करोड़ का नुकसान करा है ना, उसको नुकसान में नहीं बल्कि ट्रेनिंग कॉस्ट में डाल दो, क्योंकि इससे जो आज नुकसान हुआ है ताकि इससे आगे चल के नुकसान ना हो। और ये इसने जो आज नुकसान करा है इससे ये कुछ सीखा है कि नुकसान नहीं करना चाहिए, अगर तुम इसको निकाल दोगे तो मेरी गलती से कोई और सीख जाएगा, क्लियर। तो वहां पर उन्होंने क्या करा, लेस चांस ऑफ एक्सीडेंट, इस चीज को क्या करा कि जो नुकसान हुआ था उसको किस में डाल दिया, ट्रेनिंग कॉस्ट में डाल दिया, ताकि आगे फ्यूचर में दोबारा कोई नुकसान ना हो, ठीक है।
चलें भाई, अब अब आ गए हैं अपने चैप्टर के लास्ट में और यहाँ पे देखेंगे कि ट्रेनिंग कंपनी जो तुम्हें देने वाली है उसके क्या मेथड्स हैं। तो यहाँ पे ट्रेनिंग के हमारे पास में दो मेथड है, एक है ऑन द जॉब और एक होता है off the job. On the job training का मतलब है कि यहाँ पे तुम जॉब भी कर रहे हो और जॉब के साथ साथ में तुम्हें ट्रेनिंग मिल रही है, क्लियर। और ऑफ द जॉब का मतलब होता है कि पहले तुम्हें ट्रेनिंग मिलेगी, बाद में तुम रियल वर्ल्ड में या रियल ऑर्गेनाइजेशन में जाके काम करोगे। ऑन द जॉब का पहला होता है अप्रेंटिसशिप और एक होता है इंटर्नशिप, ठीक है। अब ये अप्रेंटिसशिप और इंटर्नशिप के बीच में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन रहती है, ठीक है। तो कंफ्यूजन नहीं है, सिंपली जो टाइम गैप है, डिफरेंस है, वो है इनके टाइम गैप का, ठीक है। अगर हम इंटर्नशिप की बात करें तो इंटर्नशिप जो होती हैं वो आपके स्टार्टअप्स भी प्रोवाइड करते हैं, एमएनसीज भी प्रोवाइड करती हैं और ये वेरी करती हैं आपकी एक महीने से लेकर छह महीने तक, ठीक है, जिसमें एक कोई भी एम्प्लॉय, कोई भी जो ट्रेनी होता है वो प्रोबेशन पीरियड में रहता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें अप्रेंटिसशिप में, तो अप्रेंटिसशिप जो होती है वो आपकी हाईली एमएनसीज प्रोवाइड करती हैं, जैसे कि आपका गूगल हो गया, माइक्रोसॉफ्ट हो गया, फेसबुक हो गया। जैसे कि आईटी इंडस्ट्री में बहुत ज्यादा एक चलता है वो होती है फैंग, ठीक है। ये जो फैंग इंडस्ट्री है ना, आईटी वालों के लिए ये समझ लो कि उन्हें शायद कोहिनूर मिल गया अगर उन लोगों को इसकी फैंग की इंटर्नशिप्स मिल गई है, उसमें उन्होंने जॉब कर ली। अब ये फैंग है क्या, तो फैंग में ये है आपकी फेसबुक, ए से है आपका अमेजॉन, एन से है आपका नेटफ्लिक्स, जी से है आपका गूगल और ए से कुछ और है वो मैं भूल रहा हूँ, ठीक है। तो ये है फैंग इंडस्ट्री जो कि आईटी के लिए बहुत ज्यादा मान्य मान्यता रखती है, ठीक है। तो अप्रेंटिसशिप क्या है, अप्रेंटिसशिप साइकिल जो होती है वो आपके दो से लेके तीन साल, एक से लेके तीन साल तक का टाइम पीरियड लेती है। और इंटर्नशिप जो होती है वो आपके स्टार्टअप भी प्रोवाइड कर देते हैं, क्योंकि वो खुद स्टार्टअप पे पैसे है नहीं देने के लिए, तो वो क्या करते हैं अनपेड इंटर्नशिप्स आपको प्रोवाइड कर देते हैं एक महीने से लेके छह महीने तक की, क्लियर। कोचिंग्स, कोचिंग्स क्या है कि एक तरीके समझो कि तुम किसी ऑर्गेनाइजेशन में एज अ एम्प्लॉय हो गए, तुम्हारा सिलेक्शन हो गया, तो जिस तरीके से अभी मैं पढ़ा रहा हूं और तुम लोग अभी बैठे हुए, ठीक है, अपनी स्क्रीन पे देख रहे हो, तो कोचिंग बिल्कुल कुछ इसी तरीके से होता है कि यहाँ पे तुम्हें बोर्ड पे सिखाया जाता है पहले कि कौन कौन सा काम किस किस तरीके से करना है। जैसे कि कुछ इंडस्ट्री होती है रिक्रूटमेंट वाली, रिक्रूटमेंट वाली जो इंडस्ट्रीज होती है ना वो इसी तरीके से अपने एम्प्लॉयज को, न्यू कॉमर्स एम्प्लॉयज को ट्रेनिंग प्रोवाइड करती हैं कि पूरा वहां पे प्रोसेस समझाती हैं कि रिक्रूटमेंट क्या होता है, सिलेक्शन किस तरीके से किया जाता है, कैंडिडेट को जॉब ऑफर किस तरीके से करी जाएगी, उसको किस तरीके से लेटर्स भेजे जाएंगे, ये सब चीजें उनको एज अ कोचिंग मोड समझाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट होता है आपका जॉब रोटेशन। जॉब रोटेशन क्या होता है, मानो आप एमकॉम से हो, ठीक है, तो आप थोड़ा बहुत एचआर भी जानते हो, आप फाइनेंस भी जानते हो, आप मार्केटिंग भी जानते हो, आप सेल्स भी जानते हो, ठीक है, एक मिक्सअप हो पूरे, क्लियर। तो जॉब रोटेशन में क्या होगा कि कभी कंपनी जो होगी वो आपकी जॉब प्रोफाइल चेंज करती रहेगी, ठीक है। कंपनी आपकी जॉब प्रोफाइल चेंज कर रही है, इससे क्या हो रहा है कि आपको ट्रेनिंग मिल रही है अलग अलग डोमेन में काम करने की, क्लियर। तो ये आपके होते हैं चार method for on the job training. Next आता है आपका off the job training. Off the job training में हमारे पास आते हैं classroom letter, फिल्म्स, केस स्टडी और वेस्टिब्यूल ट्रेनिंग, ठीक है। केस स्टडीज जैसे कि आप अपने बिजनेस में देखते हैं, बिजनेस में जो केस स्टडीज हैं वो रियल एग्जांपल्स होती हैं ज्यादातर, ठीक है, जिससे आपको पता चल जाता है पहले ही जॉब करने से पहले कि रियल वर्ल्ड में हमारी बिजनेस किस तरीके से अप्लाई हो रही है, ठीक है। फिल्म्स में आपको फिल्म्स के मोड्स के जरिए, वीडियोस के जरिए आपको सिखाया जाता है कि काम को किस तरीके से करना है। अब यहाँ जो सबसे इंपॉर्टेंट आता है ऑफ the job में, जिससे क्वेश्चन पूछा जाता है, वो होता है आपका वेस्टिब्यूल ट्रेनिंग। ये वेस्टिब्यूल ट्रेनिंग क्या है कि मानो कि इंडस्ट्री है, इंडस्ट्री में हमने वर्कर्स हायर करने, अब ये जो वर्कर्स हैं वो हैवी मशीन्स पर और कॉस्टली मशीन्स पर काम करने वाले हैं। तो कंपनी क्या होती है, डायरेक्टली उनको रियल मशीन्स प्रोवाइड नहीं करती, क्योंकि अगर जरा सी सी गलती हो गई तो कंपनी को करोड़ों का नुकसान होगा। इसको हम समझेंगे अपनी टाटा की एग्जाम्पल से, ठीक है। टाटा की नैनो, जब रतन टाटा ने ये सपना देखा था कि उन्हें टाटा नैनो बनानी है, एक ऐसी कार जो कि इंडियन फैमिली कार होगी और एक लाख रुपए की होगी जिसे हर इंडियन चला पाएगा, ठीक है। ये कार अच्छी थी, बस इसको ज्यादा ही डिग्रेड कर दिया गया। तो इस टाटा नैनो का क्योंकि लक्ष्य था कि इसको एक लाख रुपए तक के अंदर अंदर बनाना है, जो कि पॉसिबल नहीं था अगर टाटा अपने एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज के जरिए इसको बनवाता, क्योंकि वो लोग जो टाटा में काम कर रहे हैं, टाटा के मैनेजर्स, टाटा के एम्प्लॉयज, वो हाईली पेड लोग हैं। अगर उन्हीं से नैनो बनवाई जाएगी तो नैनो की कॉस्ट कभी भी एक लाख रुपए नहीं आनी थी। क्लियर? टाटा कभी भी एक लाख, नैनो कभी एक लाख में नहीं बनती। तो रतन टाटा ने क्या करा, रतन टाटा ने सभी जानते हैं कि गुजरात में उसका प्लांट लगाया जिसमें थोड़े राइट्स भी हुए थे, ठीक है। और यहाँ पे रतन टाटा ने क्या किया, उसी गांव के लोगों को टाटा की फैक्ट्री एक गुजरात में लिया, वहां पे आपका एक फैक्ट्री इंस्टॉल करी पूरी, और उस पूरी फैक्ट्री को इंस्टॉल करके पूरी डमी मशीन्स बनाई। डमी मशीन जैसे कि आपकी लकड़ी की कार, ठीक है, लकड़ी के कार के गेट्स, लकड़ी की मशीन, थर्माकोल का, इस तरीके से पूरी उन्होंने फैक्ट्री को इंस्टॉल करवा दिया। अब उन्होंने क्या किया, उसी गांव के लोगों को इस फैक्ट्री में जॉब प्रोवाइड करी दो साल तक। और दो साल तक उन लोगों को क्या करना था, क्योंकि वो बिल्कुल अनस्किल्ड थे, गांव के थे, तो उन्होंने क्या करना था, जैसे कि मानो कि पेंट होता है, अब पेंट को करने का एक प्रोसेस होता है, तो वहां पे क्या किया गया कि जो पेंट की कैन होती है उसमें पानी भरा, पानी भरने के बाद उसको बोल दिया कि तुम दिन भर ऐसी पानी से करते रहो, स्प्रे करते रहो, इससे पेंट सीख जाओगे। अगर किसी को नट बोल्ट करने थे कि कार की उसे फिटिंग करनी है, तो उसको दिन भर यही काम दे दिया गया कि तुम्हें ये जो बोल्ट्स हैं ये तुम्हें खोलने बंद करने, खोलने बंद करने, उसकी यही ड्यूटी थी। क्यों ऐसा क्यों किया गया? क्योंकि उनके लिए एक वेस्टिब्यूल स्कूल तैयार करा गया, एक डमी स्कूल तैयार करा गया और उसमें उनको सब कुछ सिखाया गया। ये सीखते सीखते उन्हें लगे दो साल। दो साल में जैसे ही वो लोग वेस्टिब्यूल से सीख गए कि कार को किस तरीके से इंस्टॉल करना है, कैसे बनाना है, तो उनको दे दी गई फिर रियल फैक्ट्री और रियल नैनो।
ठीक है। और इस तरीके से टाटा नैनो बनी आपकी एक लाख रुपए के अंदर, जिसमें अनस्किल्ड लोगों को वेस्टिब्यूल स्कूल्स के जरिए ट्रेनिंग प्रोवाइड करी गई और उनसे कम से कम कॉस्ट पे कार को बनाया गया। तो ये है हमारा वेस्टिब्यूल ट्रेनिंग, जिससे क्वेश्चन अक्सर उठकर आ जाता है। अगर आपके पास में कोई थ्योरेटिकल क्वेश्चन नहीं आ रहा तो एमसीक्यू तो इस पर आता ही है, ठीक है। ठीक है बच्चा, अभी हम लोग अपने यहाँ पे चैप्टर कवर कर रहे हैं staffing, और अगर आप लोगों ने साथ में मेरे मजे किए, पढ़ाई करी और खूब समझ में आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। फिर हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट पार्ट में, जिसमें हम डिस्कवर करेंगे डायरेक्टिंग के बारे में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज।